कि क्या कि क्या नीजी कंपनिया जो सरकार से जमीन और बिजली जैसी अनस्विधाएं रियाइटी दरों पर प्राप्ट करती हैं क्या ये उन संस्थानों में आबिस्थान ये रोजगार हडियारा सरकार की तरहें 75 पीजदी सुनिस्चित करने का काम करेंगे यदि हा तो कब त दूसरा प्रश्ण है क्या 25 करोड की जन संख्या वाले इस प्रदेश में हर साथ दो करोड युवाओं को समयोजित करने के लिए आप प्रभावी कदम उठाएंगे यदि हां तो क्या कब तक यदि नहीं तो क्यों मंत्री की जो इतना पूछा होतना बता रही ये मानिवर देगी माननी सदस्य आप पोचे अब दाई मानी सदस्य ने प्लीज बताईए बड़ा सीधा सा प्रस्ण किया है सीधा सीधा जवाब देजे कि जो कमपनियां है जो नीजी छेत्र है उसमें क्या हर्याना सरकार जो हमारी ही सरकार है हर्याना सरकार ने जिस तरह से वहां हर्याना के नौजवानों के लिए कारक्षण की विवस्था की है क्या उस तरह की विवस्था क्या उत्तर प्रदेश की सरकार करेगी मानिवर उत्तर प्रदेश निश्चित तोर पर एक बड़ी संभावनावाला प्रदेश है और आज वन ट्रिलियन डालर एकोनामी के लक्ष के तरफ हम तेजी से आगे बढ़ रहे हमानुगा इस तरह की विवस्था अरे सुनने तो मैंने काया कि जो पूछा उस पर शीना बोलने दीजेनाब मैंने को नगेगा कि वहार बोलने तो मैं खुद निवेदन कर लूँगा मंतिजी से पुद देश के कई प्रदेशों ने इस तरह की विवस्था की और वो सफ़ल नहीं होता है मानुव्दक् discussion कई पर तक पर देशों को वापस करना पड़ा उत्तरा खंड का उधारन हमारे सामने है मानवर और हर्याडा प्रदेश की सरकार ने जो किया आज कई कमपनियों को वहां मैंपावर नहीं मिल रहा है इस वज़े से कई कमपनिया पलाइन कर रहे हैं मानवर पसंदीदा दिस्टिनेशन आज उत्तर प्रदेश बना है मानवर और धुनिया बन की बड़ी बड़ी कमपनिया आ रहे हैं उनको इसकिल लेबर चाहिए मानवर इसकिल तर्मतार चाहिए क्यों जो कुशल कामदार है इसलिए हम इस व्युस्था को नहीं ला सके और यह दूसरे जो प्रदेश में हमारे जो प्रवासी स्रमिक जाते हैं मानवर उनके साथ भी कोई सेला ब्यभार नहों इसलिए भी ये बबास्ता ठीक है कि हम इसको नहीं लांवर प्रश्ञुर्ट